जय हिंद दोस्तों, मैं आपका दोस्त Radheshyam Bhavsar. तो जैसा कि आपने थंबनेल में देखा होगा कि मुझे सिंगापुर से पैसे मिले हैं। यस, डेफिनेटली सिंगापुर से मुझे पैसे मिले हैं। एक छोटी सी वीडियो क्लिप में लास्ट में शेयर करूंगा जिसमें आपको समझ में आ जाएगा कि किस बात के मुझे पैसे मिले। बट मैं आपको बता देना चाहता हूं, सिंगापुर में हमारे एक इंडियन ब्रदर हैं सेंथिल, जो तमिलनाडु से हैं। सेंथिल जी जिनका नाम है, उन्होंने मुझसे कांटेक्ट किया कि सर मेरा laundry business है तमिलनाडु में, बट छोटे स्केल पे हम कर रहे हैं, हमारा छोटा भाई वहाँ पे Business कर रहा है। अब भी मैं सिंगापुर की जॉब छोड़ के तमिलनाडु जाना चाहता हूँ और मैं वहाँ पे अपना laundry business अच्छे से डेवलप करना चाहता हूँ। तो बस मुझे आपसे Training चाहिए, Online Training चाहिए। तो मैंने कहा कि आपको अगर काम आता होगा तो ही हम Online Training दे सकते हैं। आपको अगर laundry business का ज़ीरो नॉलेज है, कुछ भी नॉलेज नहीं है, तो Online Training देने का भी कुछ भी मतलब नहीं बनता है। तो उन्होंने कहा कि सर मैं यहाँ पे सिंगापुर का ही काम कर रहा हूँ और मैं इसी धोबी कम्युनिटी से ही हूँ और मेरा ऑलरेडी Business तमिलनाडु में शुरू है। तो आप बस मुझे, मैं आपको इमेजेस भेजूंगा, मुझे जो भी डाउट होंगे वो मैं आपको पूछूंगा, वही उसी के आंसर आपको देना है। तो बस यही है। उन्होंने मुझे जो भी मेरी फीस है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ वो मेरे अकाउंट में भेजी है, डिपॉजिट की है। तो अभी उनका Online Training शुरू होगा। अभी कोरोना वायरस की वजह से फिजिकली Training आना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है। अक्टूबर के बाद में हम यहाँ पे प्रैक्टिकल Training शुरू करने जा रहे हैं। दस ग्यारह लोगों के हमारे पास Training की फीस जमा है फ्रेंड्स। और अभी मैंने Online Training भी स्टार्ट किया है, मतलब पहले से ही स्टार्ट था अब, बट अभी मैं थोड़ा सा सीरियस हो गया हूँ क्योंकि एक, एक लोन अमाउंट थी मेरे, मेरे ऊपर, तो मैंने वो क्लियर की। तो उसके वजह से कुछ ये कोरोना वायरस की वजह से फाइनेंशियल कंडीशन थोड़ी सी वीक हो गई थी। तो अभी मैं चाहता हूं कि अगर किसी को Online Training चाहिए तो मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बहुत लोग कांटेक्ट करते हैं बट मैं उनको नहीं बोल देता हूं। क्यों नहीं बोलता हूं? क्योंकि उनको laundry में कुछ भी नॉलेज नहीं है, बिल्कुल भी जीरो नॉलेज है। अगर मैं उनसे पैसे लेता हूं ना तो मेरा पूरा दिमाग खा जाएंगे वो लोग, ये कैसे वॉश करूं, वो कैसे वॉश करूं, और छोटी-छोटी बातें मैं फोन पे नहीं समझा सकता हूं। तो जिसको थोड़ा बहुत काम आता होगा, laundry में काम आना चाहिए। उसके बाद में अगर आपको कुछ प्रॉब्लम आती है, आपसे कपड़े खराब होते हैं, आपसे सही काम नहीं होता है laundry का, तो हम Online Training दे सकते हैं, अदरवाइज हम Training नहीं देंगे ऑनलाइन की। ऐसे तो बहुत सारे लोग कांटेक्ट करते हैं बट मैं नहीं बोल देता हूं लोगों को, क्योंकि प्रॉब्लम हो जाएगी, मेरे बहुत ज़्यादा हेडेक हो जाएगा, इसीलिए मैं वो कैंसिल कर देता हूँ या नहीं बोल देता हूँ। बट अगर सेंथिल सर जी ने मुझ पे जो ट्रस्ट दिखाया है, 10-11 लोगों ने जो मुझ पे ट्रस्ट दिखाया है, मुझे एडवांस फीस करने के बाद में मैं मेरा एड्रेस वगैरह उनको सेंड करता हूँ। और सेंथिल सर जी ने कम से कम साढ़े चार सौ वीडियोज हमारे देखे हैं। तो बस यही है फ्रेंड्स, जो भी मुझे अमाउंट आप लोगों से मिलती है, मैं ट्रेनिंग के बाद में या Between ट्रेनिंग या अभी ऑनलाइन ट्रेनिंग की मैं इस तरह की वीडियो बनाता हूं। ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए मेरे बीच में और मेरे सब्सक्राइबर फ्रेंड्स के बीच में, बस इसीलिए ये वीडियो मैंने बनाई है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो यही तक थी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर कीजिए। नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए, नीचे लाल कलर का बटन है सब्सक्राइब का, उसको क्लिक कर देना। उसके बाद में एक छोटी सी बेल आएगी, उसे भी क्लिक कर देना। और हाँ, यूट्यूब पे वीडियोस देखना बिल्कुल भी free है, चैनल को सब्सक्राइब करना free है, और यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में अगर आप क्वेश्चन पूछते हो तो उसका भी आंसर देना बिल्कुल भी free है। और अगर आप चाहते हो कि मुझसे आपको इमेजेस भेज के अगर कुछ क्वेश्चन के आंसर चाहिए तो मैं ट्राई करूंगा Instagram पे आपके क्वेश्चन के आंसर देने का, तो Instagram पे मुझे फॉलो कीजिए। और एक बात है, मेरा एक और एक चैनल है Radheshyam K Vlogs, उस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। उस चैनल का लिंक आई बटन पे होगा, यहाँ पे ऊपर, यहाँ पे या यहाँ पे आई बटन आता है उस पे होगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा और कमेंट बॉक्स में होगा। इंफॉर्मेटिव एंटरटेनमेंट वीडियोस हम उस नए चैनल पे अपलोड करते हैं फ्रेंड्स। तो ये वीडियो यही तक थी। जय हिंद, जय श्री राम। तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद फ्रेंड्स।
दोस्तों मैं आपको डिटेल कन्वर्सेशन दिखा देता हूँ जो मेरे बीच में और सिंगापुर के जो सेंथिल सर जी हैं उनके बीच में जो कन्वर्सेशन हुई वो मैं आपको डिटेल में दिखा देता हूँ। तो उनका नंबर फीस डिपॉजिट होने के बाद में उनका नंबर मैंने सेव कर लिया इस तरह से, ऑनलाइन ट्रेनिंग सेंथिल तमिलनाडु। तो फ्रेंड्स उन्होंने मुझे 3 बार वॉइस मैसेज भेजा, बट, अ, मैं नहीं एक्टिव होता हूँ व्हाट्सअप पे, तो मैंने इग्नोर किया या फिर मैंने देखा ही नहीं या मुझे टाइम ही नहीं मिला। फिर उसके बाद में मैंने वॉइस मैसेज सुना तो मुझे लगा कि इनको ट्रेनिंग की रिक्वायरमेंट है, तो फिर मैंने उनको रिप्लाई किया। तो ये 12 वीडियोस की जो प्लेलिस्ट है ये मैंने उनको शेयर की। फिर उसके बाद में उन्होंने कहा कि मुझे ऑनलाइन ट्रेनिंग चाहिए, तो मैंने कहा कि फ़ोन पे ट्रेनिंग नहीं दे सकते, हाँ अगर आपको laundry का काम आता है तो गाइड कर सकते हैं, बट प्रैक्टिकल ट्रेनिंग लेना ज़रूरी है। तो वॉइस मैसेज में और हमारा कन्वर्सेशन हुआ। उन्होंने कहा कि सर मैंने आपके 450 वीडियोस देखे हैं, आप पर मुझे पूरा ट्रस्ट है, आप फीस बताओ मैं डिपॉजिट करता हूँ, फिर उसके बाद में हम आगे की बातचीत करेंगे। फिर उन्होंने फ़ीस डिपॉजिट की, फ़ीस की रिसीट है।
फिर मैंने चेक किया, फ़ीस कंफर्म थी, तो फिर उसके बाद में मैंने कहा कि आपका नाम नंबर सेव कर लेता हूँ, सेव करने के बाद में ही आपसे आगे की बातचीत होगी। तो उनका सिंगापुर में अभी है वो फ़िलहाल, उसके बाद में वो इंडिया तमिलनाडु में अपना शॉप चलाएंगे आगे, और अभी भी उनका शॉप शुरू है। तो अभी के बाद में ट्रेनिंग का क्या प्रोसेस होता है, ये इस तरह की वीडियोस हैं। तो वीडियोस में उनके कुछ भी डाउट होंगे तो वो मुझे डायरेक्टली पूछ सकते हैं, मैं डायरेक्टली उनको आंसर देता हूँ। और जो भी उनके कन्फ्यूज़न होंगी, डाउट्स होंगी, तो इस तरह से मुझे क्लियर करना है। मशीन से रिलेटेड कन्फ्यूज़न है तो वो क्लियर करना है, कोई प्रोसेस से रिलेटेड है, कोई कपड़े हैं अगर ड्राई क्लीनिंग के तो इनको कैसे ड्राई क्लीनिंग करना है, तो वो मैं वीडियो शेयर कर दूंगा या फिर उनको वॉइस मैसेज के थ्रू उनको गाइड करूंगा। तो ये रही हमारी ट्रेनिंग की बात, जो ऑनलाइन ट्रेनिंग होती है। उसके बाद में फ्रेंड्स, इसमें अगर मैं, आपने भी अगर मुझे कभी व्हाट्सएप किया होगा और मैंने नहीं ध्यान दिया होगा तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा मेरा खुद का भी laundry शॉप है, तो आप समझ सकते हो अगर किसी का laundry शॉप होता है तो उसके पास कितना टाइम होता है। अभी हमें, हमारे पास काम कम है बट दूसरे बहुत सारे काम है दोस्तों, तो इसके वजह से मैं नहीं ध्यान दे पाता हूँ। मैंने वीडियो के स्क्रीन में मेरा नंबर दिया है मैंने, तो मैंने वो क्यों दिया है कि अगर आपको basic laundry business training की रिक्वायरमेंट होगी, अगर आपको ये काम सीखना होगा तो मुझे आप मैसेज कर सकते हो, इजी रहेगा। उसके बाद में मैं आगे की बात आपसे कर सकता हूँ अगर ट्रेनिंग लेनी होगी तो। अगर आपको क्वेश्चन पूछने हैं तो आपने वीडियो के कमेंट बॉक्स में मुझे पूछना है, हंड्रेड परसेंट मैं वहाँ पे हर एक क्वेश्चन के आंसर देता हूँ। ऐसा एक भी क्वेश्चन नहीं है कि जिसका मैंने आज तक आंसर नहीं दिया होगा दोस्तों। तो ये देख लीजिए, जो भी वीडियो में आप कमेंट करोगे ना, जिस भी वीडियो में आप कमेंट करते हो तो पहले यहाँ पे शो होता है, तो बस मैं वहाँ पे आपका कमेंट देख के आपको तुरंत ही कर देता हूँ। देखिए व्यू रिप्लाई, एक, एक भी कमेंट ऐसा नहीं होगा कि जिसको मैंने रिप्लाई नहीं किया है। और फिर भी लोग मुझे चाहते हैं कि मैं, मेरे से फ़ोन पे बात करना है, तो फ़ोन पे बात करने का भी क्या सीन है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स, इतने सारे फ़ोन आते हैं मेरे पास। मैंने ट्रेनिंग की इंक्वायरी के लिए नंबर दिए हैं, एसएमएस करने के लिए दिए हैं, फ़ोन में कोई भी नहीं रिसीव करता हूँ। अगर फ़ोन रिसीव करूँगा ना फ्रेंड्स तो मेरा काम नहीं होगा। कैसे मैं मेरा laundry का काम कर पाऊँगा, सारी बहुत सारे दूसरे भी काम होते हैं, तो कैसे कर पाऊँगा अगर मैं फ़ोन रिसीव करूँगा तो। बस यही है, इसीलिए मैं फ़ोन नहीं रिसीव करता हूँ। अगर आप वीडियोस देख रहे हो मेरे तो कमेंट वीडियोस में कीजिए, हंड्रेड परसेंट रिप्लाई मैं आपको दूंगा। और उसके बाद में एसएमएस कर सकते हैं अगर आपको basic laundry business training में इंटरेस्ट होगा तो। और उसके बाद में जो यहाँ से लोग ट्रेनिंग लेके गए हैं ना, तो वो भी हमेशा मेरे कांटेक्ट में होते हैं। उनको भी अगर कुछ प्रॉब्लम आती है तो मैं उनको, अभी ये सर ट्रेनिंग लेके गए हैं तो ये मुझे ऐसे इस तरह के इमेजेस भेजते हैं, फिर मैं उनको व्हाट्सअप पे उनको रिप्लाई भेजता हूँ, जैसा ये है इन्होंने भी भेजे। और मेरे पास मेमोरी फुल हो जाती है तो मैं इमेजेस सेव भी नहीं करके रखता हूँ। तो इस तरह से हम उनको गाइड करते हैं हमेशा के लिए। और मुझे हम रिफ़्रेश करना पड़ता है, मुझे मेरा व्हाट्सअप है ना, इतने सारे मैसेज आते हैं ना, तो मुझे हर टाइम मेरा व्हाट्सअप रिफ़्रेश करना पड़ता है। ये भी सर मेरे से ट्रेनिंग लेके गए हैं तो मुझे रिफ़्रेश करना पड़ता है, उसके बाद में फॉर्मेट करना पड़ता है, तो इसकी वजह से सारे कॉन्टैक्ट वगैरह रह जाते हैं। तो बस यही प्रॉब्लम है, इसी वजह से मैं फ़ोन पे बात करना अवॉइड करता हूँ फ्रेंड्स। बस यही है। अगर आपने मुझे कभी फ़ोन किया होगा, अगर व्हाट्सएप किया होगा, मैं नहीं रिप्लाई कर पाया हूँगा या नहीं उठा पाया हूँगा, तो मेरी मजबूरी को आप समझें। और बस यही है जो मुझे कहना था आपसे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, और नए हो चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए। और कुछ क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में मुझे पूछ सकते हैं। जय हिंद, जय श्री राम। धन्यवाद फ्रेंड्स।